यहाँ पर हरदोई से इतिहासकार रामदयाल सर से और प्रोफेसर और इतिहासकार यशवंत सिंह सर हैं और कवि और लेखक आर के सरोज सर हैं। आज इनसे हम लोग इतिहास के बारे में कुछ सवाल करेंगे और देखते हैं और क्या जवाब देते हैं। तो सर, आज हम पहला सवाल पूछते हैं रामदयाल सर से कि सर, आजकल Bharshiv शब्द जो है, Bharshiv शब्द पे काफ़ी ज़्यादा बहस हो रही है, ये Bharshiv शब्द है क्या, इसके बारे में जानकारी दीजिए।
ये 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 Bharshiv शब्द एक धार्मिक संस्था के आधार पर Bharshiv शब्द पड़ा, नाम पड़ा। वैसे ये Bharshiv शब्द जो है हमारा नागवंश की जो शाखा थी उससे निकल करके हम लोगों ने बौद्ध धर्म को त्याग करके और नया एक कॉन्सेप्ट धार्मिक चलाया जिसके अंतर्गत हम Bharshiv कहलाए। हमारी उपाधि ये Bharshiv है और हमारी मूल जो जाति है नागवंश से रिलेटेड है। इसका एक ताम्र पत्र मिला है, ताम्रलेख मिला है, जिसकी गण-, चर्चा काशी प्रसाद जायसवाल जी ने अंध भारतवर्ष का अंधकार युगीन इतिहास में की है। और वो पूरा का पूरा श्लोक इस प्रकार है। अंशभार सन्निवेशित शिवलिंगो उद्वहन शिव सुपरितुष्टानाम सम उत्पादित राजवंशानाम पराक्रम अधिगता भागीरथी अमल जल मूर्धाभिषिक्तानाम दशाश्वमेघ अवभृत स्नानानाम भार शिवानाम। वो Bharshiv जिन लोगों ने शिवलिंग को कंधे पर वहन करके अपने और शिव की कृपा से अपना राज्य खड़ा किया और पराक्रम से इस क्षेत्र को जीता और गंगा जल से अपना राज्याभिषेक करा करके दस अश्वमेघ यज्ञ किए और तब ये लोग Bharshiv कहलाए। इसलिए हम Bharshiv उपाधि है हमारी। और जाति अगर पूछो तो मेरी जाति नांग है और नांग में उन नांगों की जो नौ नांग कहलाए, क्योंकि सभी के सभी किसी आंदोलन में जाति शामिल नहीं होती है। जो इस आंदोलन में हमारे शामिल हुए वो नांगों से पृथक होकर नौ नांग कहलाए और नौ नांगों की उपाधि Bharshiv बनी।
अगला क्वेश्चन मेरा प्रोफेसर यशवंत सिंह सर से है। अ, सर, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि इतिहासकार होने के लिए क्या कोई योग्यता होनी चाहिए या कोई इसके लिए स्पेशल कोर्स है या कोई भी इतिहासकार बन सकता है?
हाँ हाँ जी बिल्कुल। इसमें जो है आपको अगर इतिहासकार बनना है, यदि आप इतिहास पे कुछ लिखना चाहते हैं तो लिखने को तो कोई भी लिख सकता है, लेकिन उसकी पुस्तक जो है मार्केट में और शिक्षण संस्थानों में मान्य नहीं होगी। यदि आप इतिहास में रिसर्च कर लेते हैं, एमफिल कर लेते हैं, पीएचडी कर लेते हैं, डीलिट कर लेते हैं, और या आप आर्कियोलॉजी में जो है एमए कर लेते हैं, उसमें रिसर्च कर लेते हैं, तब आपको एक लीगल डॉक्यूमेंट प्राप्त हो जाता है, लीगल वैधानिकता प्राप्त हो जाती है कि आप इतिहास पर काम कर सकते हैं, इतिहास में आप लिख सकते हैं। इतिहास किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर लिखने के लिए आपको इतिहास के ऊपर इन उपाधियों को धारण करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इतिहास की समझ के लिए आपको रिसर्च करना बहुत ही आवश्यक है। और कोई भी लिख देता है, कोई भी पुस्तक किसी की जो है नकल करके लिख देता है या कोई भी कुछ बोल देता है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो किताब किसी अंधेरी कोठरी में पड़ी रहती है। लेकिन यदि आपको व्यवस्थित तरीके से अध्ययन करना है तो आपको इस पर एम फिल, पी एच डी या डी लिट करके ही आगे बढ़ेंगे, तभी आप जो है इतिहास में के विश्लेषक माने जाएंगे।
सर, फेसबुक पर एक इस समय कोई आ, महिला है, शायद सीतापुर के रहने वाली है, नाम कमला रावत है। वह खुद को तथाकथित इतिहासकार बताती हैं और वो फेसबुक पर खुला चैलेंज करती हैं कि वो इतिहासकार रामदयाल सर, के के रावत सर और आ, कभी आ, हाँ राजकुमार सर से सभी से डिबेट करना चाहती हैं, तो उसके बारे में आपका क्या विचार है?
भाई मदन जी, पत्रकार जी, ये कमला रावत जी कौन हैं मुझे तो जानकारी नहीं है। वैसे कमला रावत जी की क्वालिफिकेशन क्या है, ये किस स्तर पर इन्होंने अध्ययन किया है, किस विश्वविद्यालय से इन्होंने अध्ययन किया है, कहाँ से इन्होंने डिग्री प्राप्त की है, इतिहास इन्होंने पढ़ा है या बहुत सारे इतिहासकार जो समाज में बने घूम रहे हैं दो चार लोगों को छोड़ के, उन्हीं की नकल करके इन्होंने जो है पढ़ के या कुछ और लोगों की किताबें पढ़कर इन्होंने जो है अपने आप को इतिहासकार बोलना शुरू कर दिया है। ये देखने की बात है। अगर उनका क्वालिफिकेशन है, उन्होंने एम फिल किया है, उन्होंने पी एच डी किया है, उन्होंने डी लिट किया है, उन्होंने इतिहास का अध्ययन किया है या उन्होंने आर्कियोलॉजी से एम ए किया है, आर्कियोलॉजी से एम फिल या पी एच डी किया है, तब तो जो है बात की जा सकती है। अन्यथा मैं समझता हूँ कि बहुत सारे लोग हैं जो समाज में इतिहासकार बने घूम रहे हैं होंगे। जानकारी तो नहीं है मुझे कमला रावत कौन है, आप लोग बेहतर समझते हैं क्या है उनकी क्वालिफिकेशन और किस लेवल के हैं। भाई अब जब कभी सामने आएंगी तो बात किया जाएगा, इतिहास का उन्हें कितना नॉलेज है कितना नहीं है, वो तो बात की बात है।